तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओपो के नए डिजाइन और उनके नए फोन्स के बारे में तो कि बहुत ज़ली लाँच होने वाले हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो जो है वह मैं आप तक लाता रहूं तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं पहले हम बात कर लेते हैं उपो के बारे में ओपो एक ऐसी कंपनी है जो इनोवेटिव चीजों के लिए माने जाती है अलग- प्रेटाइजमेंट रिचिक रॉशन करते हैं आप शायद देखा होगा उसी के बाद बहुत से इनोवेटिव और भी प्रोड़क्त लेकर आया है अभी इसी सालों ने मतलब एक ऐसा कैमरा निकाला है पॉप-प कैमरा के नाम से वह माना जाता है फाइंडेक्स के फोन जो र प्रोड नहीं है क्योंकि एक जो डिजाइन जो है ओपो लेकर आने वाला है और जो यह डिजाइन है वो ऑफिशल है उसके बारे में मैं आपको बताता हूं एक वीपो करके एक ऑर्गनाइजिशन है जो पैटेंस वगेरे को अलाओ करती है कंपनी को कि जब अपने पैटेंस पैटेंस और डिजाइन लेकर जाती है उसके पास और वो अलाओ करती है कि हाँ आप ऐसे पैटेंस फोन बना सकते है तो उसी को उसी नहीं जो है ऐसी नियूज निकाली है वो यह है कि आप ऑपो का डिजाइन है वो बहुत खतरनाक सा होने वाला है जिसे आपने पॉप अब पॉप यह नियूज निकल के आप तक आजाएगी तो ऐसी टाइप की डिजाइन जो है वो डिजाइन जो है इस तरह होने वाला है उसके अंदर से एक और स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी जैसे आप लोगों ने पॉप अप क्या देखा था उसी की तरह यह पॉप अप हो क्या यूज होने वाला है वो तो OPPO ही जाने है और आगे हमें देखने को मिल जाएगा जब यह उफिशल ही रिलीज हो जाएगा लेकिन जो यह इनोवेटिव चीज जो है वो सिर्फ OPPO ही कर सकता है और यह जो OPPO सिर्फ प्रोटाइप नहीं बनाता है यह मार्केट में भी उ नहीं होए लेकिन इसकी डेजाइन्स है और इस होगे और इस पे पर आण बने काम करना में शुरू lihat तो मैं दूसी डिजाइन के बारे में आप से बात करता हूँ जो फो की डरव सहिए है यह ब्लया फिर किष्ट करनें है यह ड़िजाइन तो सन्सेन है दिजाइन पर तो इस डिजाइन को जब मैने देखा तो यह देसा थोड़ी बहुत मुझे समझ आ रही है कि आप कहां का यूज कर सकते हैं जिसे आप कीपड की थाँ इसको और गेमिंग जो है वह बहुत हट तक आगे बढ़ चुकी तो आप उसको अजब अश्रा कंट्रोलर यूज कर सकते ह आप पूरे स्क्रीन में कुछ वीडियो अगरे दिख सकते हैं तो यह जो डिजाइन वो मिलेको थोड़ी से समझ आई है कि इसको हम कहा का यूज कर सकते हैं लेकिन जो पहली डिजाइन जो मैं आपको बताएदी वो डिजाइन के बारे में में बिल्कुल समझ दे आ रहा है कि इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं छोटी से स्क्रीन को अब वो जो है यह दोनों जो डिजाइन है वो की तरफ से फाइनलाइज हो चुकी है और वीपो ने जो है इसको अलाविंस दे दिये और उपो ने इसका काम जो है शुरू कर दिया है अभी कुछ दिनों पार एक और जो चीज है उसका फाइनल मॉडल जो है वो मार्केट में रिलीज होने वाला है उपो की तरफ से फोन का नाम है राइनो यह जो टेक्नलोजी है इसके जो यूज हुई है वो एम ड़ू सी में आपको देखने को मिली थी यह टेक्नलोजी थी 10x जूम की इसको आप 10x जूम करके लिए बिल्कुल लॉसलेस होती है बिना किसी लॉसलेस के आप जो किसी इमेज को अच्छे से देख सकते है तो वह टेक्नलोजी जो है ओपो के राइनो फोन में आने वाली है जो दो चार देंगे रिलीज होने वाला है और इंडिया में भी बहुत जबी देखने को मिल जाए हो ओपो का एक इनोवेटिव डिजाइन जो है वह आपको पसंद आया हो अगर आपको अच्छा लगा तो आप प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग जो है वह भी इस वीडियो को देखें और उनको भी थोड़ा ऐसी इन हुआ